हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शाश्वत शुक्ला और आप देख रहे हैं OM Tricks यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप क्लास 10th, क्लास 12th, चाहे वो यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, इन सभी की तैयारी करने के लिए हमारे चैनल OM Tricks पर आए हो तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से आप चैनल को जरूर Subscribe करना और बेल आइकन जरूर दबा लेना। और अगर आप कुछ एक्स्ट्रा तैयारी करना चाहते हो अपनी बोर्ड परीक्षा के लिए तो और ज्यादा कोर्स आपको हमारे Unacademy पे दिए गए हैं। Unacademy का लिंक फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सभी लोग जाकर के हमें Unacademy पे फॉलो करें और वहां पे कोर्स सभी लोग देख ले दोस्तों। तो बिना समय गवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
यूपी बोर्ड परीक्षा क्लास 12th Chemistry के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए प्रस्तुत हूं अपने चैनल OM Tricks पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको क्लास 12th Chemistry का 2019 के लिए एक ऐसा प्रश्न बताऊंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षा 2019 के लिए। अंत तक की वीडियो ज़रूर देखते रहिएगा। और अगर आप हमारे चैनल OM Tricks पर नए आए हैं तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से चैनल को Subscribe तुरंत कर लें और बेल आइकन तुरंत दबा लें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सभी के फ़ोन में आ सके। तो वीडियो में आपको बताते हैं दोस्तों, एक ऐसा प्रश्न जो परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और ये प्रश्न आपके सामने दिया गया है दोस्तों। प्रगलन क्या है, उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए। ये प्रश्न आपका इतनी बार यूपी बोर्ड परीक्षा की दस्तक दे चुका है कि आप अपने सामने दे सकते हो कि ये वाला प्रश्न कितना ज़्यादा पूछा गया है। 2009, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 2009, 2015 और 2018 लगातार यूपी बोर्ड की परीक्षा में ये वाला प्रश्न आया हुआ था दोस्तों। तो अंत तक इस प्रश्न को अच्छे से समझिएगा और याद जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। तो आइए जानते हैं प्रगलन क्या है, ये तो मैंने पढ़ चुका है। प्रश्न तीन प्रकार से पूछा जा सकता है आपका ये वाला। एक दूसरा प्रकार हो गया, प्रगलन में किस भट्टी का प्रयोग करते हैं, इसका नामांकित चित्र बनाइए। या प्रगलन से आप क्या समझते हैं, प्रगलन प्रक्रिया को उदाहरण सहित गालक के कार्य का वर्णन कीजिए। ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए आपको स्ट्रक्चर कौन सा बनाना है, सबसे पहले स्ट्रक्चर देख लो। ये स्ट्रक्चर आपको प्रगलन का बनाना है दोस्तों। इसको बोलते हैं वात्या भट्टी, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, वात्या भट्टी, ठीक है। सेम इसी तरह स्ट्रक्चर आपको बनाना पड़ेगा। आइए जानते हैं इसमें थ्योरी क्या लिखनी है। अयस्क में उचित गालक मिलाकर मिश्रण को उच्च ताप पर गलाने की क्रिया को प्रगलन कहते हैं। इस क्रिया में अयस्क का गलित धातु में अपचयन हो जाता है अथवा धातुयुक्त पदार्थ पिघल जाता है। गालक अयस्क में उपस्थित अपद्रव्य से क्रिया करके धातुमल बनाता है, जिसके अलग कर लेते हैं, यानी कि जिसे हम अलग कर लेते हैं। इसमें वात्या भट्टी का प्रयोग करते हैं। लोहा तथा तांबा धातुओं के निष्कर्षण में वात्या भट्टी का उपयोग होता है। उदाहरण के रूप में हम दे सकते हैं कॉपर पायराइट से कॉपर का निष्कर्षण वात्या भट्टी प्रगलन द्वारा किया जाता है। इसमें निम्नलिखित अभिक्रियाएं होती हैं। एक तो C U two O plus F E S arrow लगा करके C U two S plus F E O, एक तो ये रिएक्शन हो गई आपके सामने, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन। एक second reaction two F E S plus three O two arrow लगा करके two F E O plus two S O two arrow की ओर वाष्पीकृत हो रही है। Second reaction complete. Third reaction कौन सी होती है? F E O plus S I O two arrow लगा करके है F E S I O three, ये थर्ड रिएक्शन हो गई। ठीक है, ये आपकी फेरस सिलिकेट धातुमल, ये आपका पूरा वात्या भट्टी मैंने कंप्लीट कर दी है। अब वात्या भट्टी के चित्र की बात करते हैं। तो दोस्तों चित्र में आपको यही चित्र आपको बनाना है जो आपके सामने बना हुआ दिख रहा है। ठीक है, 400 डिग्री, 700 डिग्री, और इसके जहाँ जहाँ निष्कर्षण लिखे हुए हैं, जहाँ जहाँ इसकी जो जो मात्राएं रखी गई हैं वो सेम मात्राएं आपको लगा करके लिखनी है दोस्तों। जैसे कि ये एक स्कीप है, और जैसे कि ये एक जो है गैस निकास द्वार बना हुआ है, और ये एक कोन है, कोन इसको कोन बोलते हैं, और ये एक चार्ज बल्ब लगा हुआ है दोस्तों। और यहाँ पे उच्च ताप सह ईंटों का अस्तर लगा हुआ है इस ये बाहरी वाली परत पर। और हम यहाँ देखेंगे वायु यहाँ से जा रही है, वायु का गर्म गर्म झोंका जा रहा है यहाँ से, ठीक है, वायु गर्म होके जा रही है, यानी कि गर्म वायु का झोंका जा रहा है। और ये नीचे से धातुमल, ठीक है, ये धातुमल है, ठीक है, और ये है टुयर, पिघली धातु इसको बोलते हैं। और ये यहाँ पे नीचे लिख दीजिएगा वात्या भट्टी। तो ये वात्या भट्टी आपको बना बनानी है दोस्तों, ठीक है, तो ये आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रगलन में कोक और गालक का प्रयोग क्यों किया जाता है, व्याख्या कीजिए। तो प्रगलन में कोक तथा गालक के उपयोग में अयस्क के निस्तापन से प्राप्त ऑक्साइड को कोक अपचयित करता है, जिससे गलित धातु प्राप्त हो जाती है और अपद्रव्य गालक से क्रिया करके धातुमल के रूप में अलग हो जाते हैं। इससे अयस्क का गलनांक भी कम हो जाता है। सो इसी के कारण आपको प्रगलन में कोक और गालक का प्रयोग किया जाता है। ये 2009 और 17 में पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। एलुमिनो धातु धार्मिक विधि क्या है, इसे उपयोग लिखिए। ये 2018 का प्रश्न है दोस्तों, इसी वर्ष पूछा गया था। तो धातुओं के ऑक्साइडों को एल्यूमिनियम चूर्ण के साथ उच्च ताप पर गर्म करने से धातुएं प्राप्त होती हैं। यह क्रिया ऊष्माक्षेपी तथा इसको एल्यूमिनियो एल्यूमिनोथर्मिक विधि कह सकते हैं दोस्तों। रिएक्शन कुछ इस प्रकार घटित होते हैं इसके दोनों रिएक्शन, और इस विधि का उपयोग सी ओ, एम एन और सी आर धातुओं के निष्कर्षण और थर्माइट वेल्डिंग में किया जाता है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है परीक्षा 2019 के लिए। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। लीचिंग क्या है, एक उदाहरण द्वारा समझाइए। What is leaching, give the example. 2015 में प्रश्न आया हुआ था। चलिए लीचिंग के बारे में जानते हैं। तो लीचिंग यह एक ऐसी विधि, रासायनिक विधि में परिवर्तन पर आधारित है। इसके अंतर्गत बारीक पिसे अयस्क की उचित अभिकर्मक के साथ क्रिया कराते हैं, जिससे विलयन की अवस्था में परिवर्तन आ जाता है तथा धातुएं ठोस अवस्था में रह जाती हैं। उदाहरण के रूप में हम बॉक्साइट अयस्क का सांद्रण के लिए A L two O three और टू एच टू ओ और क्रिया के लिए एन ए ओ एच से करने में N A A L O two बन जाता है, जो जल में विलेय है। और अशुद्धियां जैसे सिलिका F E two O three नीचे ठोस के रूप में अवक्षिप्त हो जाती हैं। रिएक्शन कुछ इस प्रकार घटित होता है दोस्तों। और रिएक्शन आप घटित करने के बाद N A A L O two plus two H two O arrow लगा करके जो हमारा उत्पाद बनेगा उसे कहेंगे हम ए एल ओ थ्री, ठीक है, ओ एच थ्री बनेगा और प्लस एन ए ओ एच बन जाएगा। तो ये रिएक्शन कंप्लीट दोस्तों। देन उसके बाद आप P R O V E D लिख दीजिएगा, प्रूफ्ड लिख दीजिएगा। प्रूफ्ड लिख दोगे तो आपका एग्जामिनर मानेगा आपका ये रिएक्शन कंप्लीट हो गया है। तो इतना आप कर दीजिएगा दोस्तों। तो ये था आपका इंपॉर्टेंट बहुत यूपी बोर्ड परीक्षा के लिए। इसका मैंने पीडीएफ दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, आप पीडीएफ जा करके तुरंत डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन से दोस्तों। तो दोस्तों पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो अगर आपने इस वीडियो को अभी तक अपने सभी दोस्तों तक शेयर नहीं किया है तो जल्दी से इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के जरिए। और अगर आप नए आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। तो दोस्तों हम मिलेंगे इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।